हेलो गाइस, तो आप सभी का मेरे न्यू ब्लॉग में फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपको लेके आऊँ Amrit Udyan, जिसे कि mugal garden के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पे जो गेट एंट्री है वो पैंतीस नंबर गेट से हो जाएगी। और ये देख सकते हैं आप इसकी जो खूबसूरती है, भाई बहुत ही प्यारा ये गार्डन बनाया हुआ है, जो कि मानसून के मौसम में ये फिर से ओपन कर दिया गया है। तो यहाँ पे घूमने के लिए जो स्पोर्ट्स यहाँ पे बनाए गए हैं, जो कि अट्रैक्शन जो देंगे लोगों को, वो यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं, जिसमें कि एक शीशम है, यहाँ पे बोनसाई गार्डन है, म्यूजिकल गार्डन है। तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे घूमने चलते हैं आगे। और ये देख सकते हैं यहाँ पे जो फ्लावर्स है, भाई ये जो Amrit Udyan है उसमें जो मेन जो पॉइंट्स है वो फ्लावर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखता है, जो कि यहाँ पे खूबसूरती दिखाता है। और ये है यहाँ पे बर्ड्स जो कि यहाँ पे मिल जाते हैं देखने के लिए। तो गाइज इस बार जो देखने को मिल रहा है, इस बार काफी स्कूल के बच्चे बहुत आए हुए हैं यहाँ पे, जो कोई घूमने के लिए, इनको बहुत प्यारा लगेगा ये। तो सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पे बाल वाटिका, जहाँ पे कि हमें nature classroom, bubbling brook, topiary gardens, rides for the childrens, ये सारी हमें यहाँ पे चीजें देखने को मिल जाएंगी। और ये देख सकते हैं जो कि ये शीशम का जो पेड़ है, भाई बहुत ही पॉपुलर है। और ये जो सबसे ज्यादा अट्रैक्शन देने वाला जो पॉइंट्स है वो यही है। और ये देख सकते हैं जो कि फ्लावर्स में ये जो गाड़ी सी जो बनाई हुई है ना, ये एक अलग ही लुक दे रही है, भाई बहुत खूबसूरत है ये। और यहाँ पे ये देख सकते हैं जो कि बच्चों के लिए खेलने के लिए जो राइड्स होती है ना, वो यहाँ पे मेंशन करी हुई है। और ये देख सकते हैं जो बचपन के टाइम में जो काउंटिंग हुआ करती थी। और यहाँ पे ये है ये जो खेलने के लिए, जहां से कि एक साइड से आवाज मारो तो दूसरी साइड से हमें सुनने को मिल जाएगा। और इस बार जो मेरे को न्यू मिला है, यहाँ पे पेड़ों के अंदर लाइटिंग के कुछ बर्ड्स हैं जो यहाँ पे लटका रखे हैं। मे भी शायद ये नाइट में बहुत बढ़िया लगते होंगे, तो ये थोड़ा सा न्यू मेरे को मिला है। तो ये वाला स्पॉट दे सकते हैं जो कि फोटोग्राफी के लिए बहुत ही अच्छा प्लेस है, और यहाँ पे आप फोटोग्राफी भी कर सकते हैं। तो गाइस जो मैं पिछली बार फैम में आया था उसके कंपैरिजन में अगर अब की बात करें तो फ्लावर्स की थोड़ा सा कमी तो अभी तक मेरे को दिखी है। आगे चल के देखेंगे कि आगे हमें मिलते भी हैं या नहीं। और यहाँ पे अभी चलते हैं पहले बोनसाई गार्डन में। तो जो बोनसाई गार्डन में उसमें जो पेड़ों की जो हाइट है ना वो काफ़ी कम होती है। और ये देख सकते हैं जो कि पीपल का पेड़, और यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ये पेड़ हैं जो कि लगे हुए हैं, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत, भाई मज़ा आ जाएगा। ये वैरायटीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, बहुत अच्छा स्पॉट है ये, तो मेरे को अच्छा लगा है बहुत।
तो गाइज अब यहाँ से चलते हैं म्यूजिकल गार्डन में। भाई ये वाला जो स्पॉट है ना, सबसे जो अच्छा लगेगा वो यही वाला स्पॉट है, इसका आप एंजॉय करिए। और यहाँ पे घूमने के लिए अगर आप आ रहे हैं तो ये वाला स्पॉट आप बिल्कुल भी मत मिस करिएगा। तो गाइज ये देखिए प्यारे प्यारे नींबू, ऐसे लग रहे हैं जैसे संतरे हों। कुछ लोग इसको संतरा भी बोल रहे हैं, लेकिन ये नींबू है। और यहाँ पे चलते हैं, ये वाला जो स्पॉट है ना, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत है फोटोग्राफी के लिए भी। और आप यहाँ पे आके अपनी आंखों से जो देखेंगे ना, बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए आप यहाँ पे जो एक्सप्लोर कर रहे हैं और ये फ्लावर्स जो है, इस पे नेम प्लेट जरूर आपको देखने को मिलेगी। और अब आ गए हम यहाँ पे कैक्टस वाली जगह पे, और यहाँ से अब आगे चलते हैं हम रोज गार्डन में। भाई ये देखिए जो रोज गार्डन है, और यहाँ पे मैं भी शायद एक नेम प्लेट भी लगाई हुई है, ये देख लीजिए, ये बनाई हुई है नेम प्लेट, जिसे कि गुलाब उद्यान भी बोलते हैं। यहाँ पे काफ़ी फ्लावर्स हुआ करते थे पहले, लेकिन इस बार कोई फ्लावर्स ज़्यादा नज़र नहीं आ रहे। काफ़ी फ्लावर्स तो ऐसे हैं जो कि मुरझा गए हैं, गल गए हैं, पता नहीं इसकी केयरिंग नहीं हो रही है या फिर मौसम की वजह से। ये देख सकते हैं इस बार जो फ्लावर्स हैं उसकी मेरे को कमी जरूर दिखी है। कुछ फ्लावर्स ऐसे लग रहे हैं जो कि खिलखिलाते हुए लग रहे हैं, और इसी की वजह से ये खूबसूरत अमृत उद्यान फेमस है। इस रोज़ गार्डन में आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के रोज़ मिल जाएंगे, जैसे कि इसमें रेड रोज़ है, वाइट रोज़ है, और भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको रोज़ देखने को मिलेंगे। और ये वाला व्यूज़ तो बहुत ही बढ़िया है। और ये देख लीजिए जो कि वाइट रोज़। तो अभी आगे चल के देखते हैं, ये है डबल डिलाइट रोज़। यहाँ पे ये देखिए बहुत ही खूबसूरत है, अच्छा लगेगा ये आपको देख के। भाई रोज़ गार्डन के बाद में ये वाला जो पॉइंट है ये बहुत अच्छा लगा है। यहाँ पे एक फाउंटेन आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ से अब हम करेंगे एग्जिट। वहाँ पे हम देखेंगे कि फूड कोर्ट अभी हमें कहाँ पे मिलेगा। और यहाँ पे एग्जिट पॉइंट पे हमें मिला है गो ग्रीन विद आर बी के थ्रू से ये पेपर, जिस पेपर को हम एक मिट्टी में अगर दबाते हैं तो इसमें से एक तुलसी का पौधा निकलता है। ये बहुत अच्छी चीज़ मिली है हमें यहाँ पे।
तो अब आ गए हम यहाँ पे फूड कोर्ट में और यहाँ पे ले सकते हैं चटकारे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग फूड का। और यहाँ पे चल के देखते हैं तो ये जो फूड कोर्ट बनाया हुआ है ये एक बास्केट बॉल का जो कोर्ट होता है ना वो उससे ये बनाया हुआ है। बहुत ही सुंदर लग रहा है जो इन्होंने ये फूड कोर्ट में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो गाइज यहाँ पे जो जितने भी स्टॉल लगी हुई है वहाँ पे ये प्राइस लिस्ट मेंशन करी हुई है। थोड़ा कॉस्टली जरूर है लेकिन आपको बहुत सारे आइटम्स यहाँ पे आपको खाने के लिए मिल जाएंगे। और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को यहाँ पे जो मिली है वो ये मिली है कि पानी की सर्विसेज है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ये यहाँ पे आइटम्स हैं जहाँ पे कि आप परचेज कर सकते हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट प्राइस में आपको शॉपिंग करने के लिए भी ये मिल जाएगा। और जो सबसे अच्छी चीज़ मेरे को यहाँ पे जो मिली है वो है ये मिट्टी कैफ़े। भाई मिट्टी कैफ़े के बारे में अगर हम बता दें तो यहाँ पे प्राइस तो बहुत ही जेन्युइन है, कोई बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। और एक अच्छी चीज़ जो ये मिट्टी कैफ़े जो काम करते हैं वो जो फिजिकल हैंडीकैप जो पर्सन होते हैं ना उनको ये जॉब देते हैं और वही सारे लोग ये काम कर रहे हैं। ये मेरे को यहाँ पे देखने को बहुत अच्छा लगा है कि इन लोगों को भी यहाँ पे काम मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे पहुंचने के लिए सबसे near by metro station central secretary जो कि येलो लाइन पे है, वहां से आप बाई ऑटो भी आ सकते हैं और फ्री बस सेवा भी है, उसके थ्रू से आप यहाँ पे पहुंच सकते हैं। और जो टाइमिंग है ये ओपन होने की वो सुबह के दस बजे से लेके शाम को पाँच बजे तक है। पाँच बजे के बाद में यहाँ पे कोई भी एंट्री नहीं दी जाती है और मंडे को ये क्लोज रहता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और जो भी इस चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care.